नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो बेटा आ गई है आप लोगों की board date sheet, ठीक है। कब होने वाले हैं आपके फाइनल एग्ज़ाम 10th और 12th क्लास के बच्चों के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है आप लोगों को, और इससे पहले कि आप लोगों को पता चले कि आपके कौन से सब्जेक्ट का एग्ज़ाम कितने तारीख को है, कब से बोर्ड एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं और कब ख़त्म हो रहे हैं, उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे कि इसी तरह की अपडेट्स आपको मिल सकें सबसे पहले। तो शुरू करते हैं बेटा वीडियो को। तो, आ, while preparing the date sheet, the board has taken care of the following issues. तो कुछ इश्यूज की बात यहाँ पर की जा रही है। Sufficient gap has been given in between two subjects generally offered by a student in both classes. मतलब कि दो सब्जेक्टों के बीच में आप लोगों के लिए गैप रखने का पूरा प्रयास बोर्ड ने किया है। इसके साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का भी ध्यान रखा गया है। जे ई ई मेंस आप में से कुछ बच्चे दे रहे हैं, उसका भी ध्यान रखा गया है। इसके अलावा These date sheets have been prepared by awarding nearly 40,000 subjects combinations. ठीक है, 40,000 सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस को ध्यान में रख करके इस डेट शीट को तैयार किया गया है। और the time of the start of examination will be 10:30 A M first, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम का टाइम है बेटा वो 10:30 बजे से है, यानी कि आपके जो पेपर होंगे वो स्टार्ट होगा 10:30 बजे से। पांचवा पॉइंट है date sheet is issue much in advance so that student can prepare well for their examinations. ठीक है, अब इसके बाद आपको गुड लक बोला है, गुड विशेस दी हैं, अच्छे से आप नंबर लाओ तो CBSE ने। अब इसके बाद है आप लोगों की डेट शीट। ठीक है, तो डेट शीट आपको यहाँ पर दिख रही है, सब्जेक्ट कोड के साथ आप लोग देखेंगे। क्लास सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2023, इसका मतलब कि Class 10th के बच्चों के लिए ये, अ, डेट शीट है। ठीक है, ये देखिए सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2023। तो आप लोगों का सब्जेक्ट कोड जैसे कि पेंटिंग है अगर कुछ बच्चों के पास, तो पेंटिंग का पेपर 15 फरवरी, यानी 15 फरवरी से आपके पेपर स्टार्ट हैं, 15 फरवरी से आपको अपनी बोर्ड परीक्षाएँ देनी है। और उसके बाद 16 फरवरी को कुछ सब्जेक्ट आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, इनमें से अगर कुछ आपके पास है तो 16 फरवरी को है आपका वो एग्ज़ाम। 17 फरवरी को कुछ हिंदुस्तानी म्यूज़िक वोकल है ना, ये सब है।
बीस फरवरी को आप लोगों ने अगर अरेबिक, फ्रेंच इस तरह की जर्मन, रशियन कोई लैंग्वेज ले रखी है तो वो ठीक। चौबीस फरवरी को फिर उर्दू, ठीक है, या गुजराती, तो उसका पेपर है। बंगाली, तमिल, तेलुगु इस तरह के सब्जेक्ट्स भी। सत्ताईस फरवरी को बेटा, सत्ताईस फरवरी को आपका इंग्लिश का पेपर है, पहला मेन पेपर आप लोगों का सत्ताईस फरवरी को Class 10th के बच्चों का, और फर्स्ट मार्च को, ठीक है, इस तरह से आपके पंजाबी, सिंधी, मलयालम, सेकेंड मार्च को तेलुगु, ठीक है, जापानीज़, यही सब लैंग्वेज। और चार मार्च को साइंस है, छः मार्च को होम साइंस, मल्टी स्किल्स, नौ मार्च को एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस, ग्यारह मार्च को संस्कृत, तेरह मार्च को कंप्यूटर एप्लीकेशन, पंद्रह को सोशल साइंस, सत्रह मार्च को हिंदी, हिंदी ए और बी दोनों एक साथ, इसी तरह से इक्कीस मार्च को आपके पेपर ख़त्म होंगे। ठीक है, ध्यान किस चीज़ का रखना है आपको, तो आपको फॉलो करनी है कुछ इंस्ट्रक्शंस जो CBSE आपको देता है समय के साथ। Parents will also visit board website and remain in touch with the school of their ward so that they are aware of latest update by the CBSE and the school. तो इसके अंदर आपको बताया गया है कि पेरेंट्स को जो है वो ध्यान रखना है, है ना, विजिट करते रहना है बोर्ड की वेबसाइट को। थर्ड है no communication device are allowed examination centre में किसी भी तरह का कम्युनिकेशन डिवाइस नहीं आपको यूज़ में लेना है। इसके साथ ही साथ फोर पॉइंट पे है candidate will maintain strict discipline in examination centre. Fifth, candidate will follow all instruction जो आपके एडमिट कार्ड पर प्रिंट होकर आएंगी। सिक्स है duration of each examination will be given in the datesheet और एडमिट कार्ड पर आपका जितना भी टाइम होगा एग्जाम का लिखा होगा। सेवन, पंद्रह मिनट रीडिंग टाइम आपको CBSE की तरफ से दिया जाएगा क्वेश्चन पेपर को रीड करने के लिए। और बाकी अपडेट्स अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं W W W dot C B S E dot government dot in. तो इससे पहले बेटा आप लोग अपनी 12th की datesheet को देखें, मैं आपको बताती हूँ कि इस datesheet को डाउनलोड कैसे करना है। ठीक है, तो आपको आ जाना है अपने गूगल क्रोम पे। ठीक है, आप लोग क्या टाइप करोगे, C B S E dot government dot in, ठीक है, सर्च करोगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। इसके बाद आपको जाना है मेन वेबसाइट, जहां पर लिखा हुआ है मेन वेबसाइट पर जब आप जाओगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा बेटा, और ये कुछ जो सर्कुलर CBSE की तरफ से आते हैं वो आपको शो हो जाएंगे दिखने। तो आप सबसे पहले जो इधर दिए रखा है कौन सा, circular and datesheet of for main exam 2023, 10th और 12th, ठीक है, उनतीस तारीख का सर्कुलर है ये। तो आपको उस चीज़ को, उस, अ, datesheet को डाउनलोड कर लेना है।
तो जो भी आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, एडोब है ना, या फिर पीडीएफ या फिर गूगल ड्राइव, तो उस पर आपकी ये वेबसाइट, उस पर आपकी ये डेट शीट ओपन हो जाएगी, ठीक है, डाउनलोड हो जाएगी। अब लोग, आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन की डेट शीट, ठीक है। अब इसमें क्या करना है बेटा आपको, पंद्रह तारीख से जैसे 10th class के पेपर स्टार्ट हैं, ऐसे 12th के भी स्टार्ट हैं। सोलह तारीख को इलेक्ट्रॉनिक्स, शॉर्ट हैंड, ठीक है, इंजीनियरिंग, लाइब्रेरी, इस तरह के कुछ पेपर हैं। सत्रह को कथक, उड़ीसी, बीस को आपका हिंदी का पेपर है। इसी तरह से इक्कीस तारीख को आपका कुछ फूड प्रोडक्शन डिज़ाइन, बाईस फरवरी को, ठीक है। अब आपने डेट शीट कैसे डाउनलोड करना है वो आपने देख लिया। इंग्लिश का पेपर आपको चौबीस फरवरी को है, तो आप इस तरह से अपनी डेट शीट को डाउनलोड कर लें, अपने पेपर को देख लें कि आपके पास कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और उनके पेपर कब से कब तक हैं, ठीक है। पेपर आपके पंद्रह फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और ट्वेल्थ क्लास के जो पेपर है वो लास्ट पेपर है आप लोगों का पाँच अप्रैल को, साइकोलॉजी जिन बच्चों के पास है, ठीक है। तो इसी के साथ ही साथ बेटा वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करेंगे आपकी बोर्ड की डेट शीट को। ये आपकी ऑफिशियल डेट शीट है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है, ठीक है। इसको आप लोग ऐसे गलत या फर्जी डेट शीट नहीं कहेंगे, ठीक है। तो होप कि वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल था, तो वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks for watching guys.